आलो ग्यर्ग जागरूती हलो और वेल्कम टू एजे न्यूज वन्स अगेन दोस्तो आज हम आए हैं राजगुरू हेल्थ केर एड रिसेर्च सेंटर जो एन फाइब एरिया में इस्तित है आरोंगाबाद में आज हमारे साथ ऐसी सक्सियत है डॉक्टर अजे राजगुरू जो हुमेपेतिक ट्राइकॉलोजिस्ट है आए हम उनसे जाने के कोशिश करते हैं कि सकाप सरसिस क्या होती है काफी सारे लोग इस दिजीज से जुनते है तो हम उनसे आज इस विशेपर प्रश्न पूचते हैं किस तरह से उसे ट्रिट किया जाता है और सकाप सरसिस क्या होती है कि सकाप सरसिस माने क्यम्री तक जो बहुत सारी रूसी होना लाल लांग चक्ते आना तो लाल जो यह ज्यादा होती है जिस चक्ते सरे भी होता है और उसको पर वाइट स्कैलिंग भी होता है महाँ बूत भूजलाई यह काफी पुरानी ची कर्ण लोग भूट लोग उससे प्रस होते हैं कॉआ चली करेशन होते हैं इस समर्षा में बार्न क्यादी प्राटकाइज लिए निदा रहती है बीडिशी पीप्रोग भी जाते हैं कि इसके काया जनर्रली कोई बउमाजिय मैं हो सब…. कितने गंबीर होती है ND Buffalo Hill forehead स्कॉल्ड स्टॉरेशिस ऱेक्षुल लेखा तो बहुत गंबीर की होती है और इसमें भाव जदे थ है, फुजली भूत होती है दरस्त होता है आदमी परेशान होता है दवा खाता के तो इस एकर प्रॉपर्ली ट्रीट किया जाए जाए चयाज मेने का प्रोसजनी परी ज़रा ठीक हो सकता है स्काल्प सोरेसिस यह आटोइमून डिसीज है कोई की उमर में हो सकता है और कभी-कभी केमिकल डाय, कलर शांपू, हैस्टेट में, हार्ट शांपू, इस वज़े से भी कभीकर विश्टाइब अबर के आसा है स्काल्प सोरेसिस में जो है एज करक्टर क्या माहिने रखती है एज करक्टर है वैसे 20 से 40 तक का जो एज ग्रूप है इसमें ज्यादा तर यह स्काल्प सोरेसिस देखा जाता है वैसे यह कोई भी उमर में हो सकता है यह 20 से 40 तक यह ज़गा कैसे मानले हम डू जो इस्टालram शुलेक्सिस की बीमारी है उसे कैसे मानते हैं कि हम हमारा को यह बीमारी हो वेगी बहुत दिनों से पेशन को रुशी की शिकाईडिकी की इस रही किन ओधी क्या पासाह से बहुत गैंडर हो रहा है रुशी बहुत हो रही है इस बीमारी की जो ट्रीटमेंट है वो होमेंपेटिक और अलोपेटिक में ऐसे ली जाती है अलोपेटिक में कोल्टार एजन्ट जे होते हैं शांपू दिये जाते हैं लोशन्स दिये जाते हैं और इसमें करवन की पित्ना होते हैं कोल्टार एजन्ट शांपू लगाते हैं और लोशन्स लगाते हैं अगर पेशन्ट को सरासस होती है तो उसे क्या-क्या परेश करना चाहिए परेश किसी पेशन्ट में ज्यादा करके रेड बटल, पीश, टिकन, बेगन, गवार तक का लिए पोस्ट एक नाय और आप जरवानृष खा सकते है पोस्ट की इन इस पैप्सटीक आहर में आप घ्याक्या क्या लेना चाहिए अर फोस्टिक काहर में आप जवस खा सकते है तील क्या सफे है अरक्वर पानी पी seb कितना वक्त लगता है सोरसिस आच्छी होने लेकित होता है आपने हमें एजे निश के लिए केम से रुख दिया है और तोरसिस के बारे में काफी अच्छी इंपॉमिशन लिए हम पिसे आपका एक निवाद करते हैं